नमस्कार, the daily show में आपका स्वागत है। मैं हूं मुकेश कुमार। दोस्तों, महाराष्ट्र विधानसभा चुनाव में हुई कथित धांधली को लेकर इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन्स यानी EVM फिर से विवादों में आ गई है। लगभग सभी विपक्षी पार्टियां अब बैलेट पेपर के जरिए चुनाव करवाने की मांग करने लगी हैं, मगर कांग्रेस पार्टी ने तो इसके खिलाफ राष्ट्रव्यापी आंदोलन छेड़ने का भी ऐलान कर डाला है। EVM को लेकर कई बार कई लोगों ने देश विदेश में प्रदर्शन किए हैं और बताया है कि EVM को हैक भी किया जा सकता है और खास तरह की प्रोग्रामिंग के जरिए मतों को बदला भी जा सकता है।
आपकी अभी मत आना अंदर।
लेकिन दुर्भाग्य यह है कि सुप्रीम कोर्ट और चुनाव आयोग दोनों का रवैया इस मामले में बेहद निराशाजनक रहा है। दोनों ही EVM के खिलाफ कुछ भी सुनने के लिए तैयार नहीं है। उन्हें यह दलील समझ में नहीं आ रही है कि कोई भी विकसित देश EVM का इस्तेमाल नहीं कर रहा है। जिन्होंने शुरू किया था वे भी वापस बैलेट पेपर पर लौट चुके हैं। वे टेक्निकल एक्सपर्ट्स की राय पर भी गौर करने के लिए राजी नहीं हैं। जाहिर है कि वे या तो इस व्यवस्था को उलटने से घबराते हैं या फिर सत्ता के दबाव में हैं। बहरहाल जो भी हो, हमें यह देखना चाहिए कि क्या महाराष्ट्र चुनाव में धांधली हुई है और अगर हुई है तो कैसे, क्या इसे लोगों के सामने और अदालत में साबित भी किया जा सकेगा। हमारे साथ EVM के विशेषज्ञ और ओबामा प्रशासन में सलाहकार रह चुके माधव अरविंद देशपांडे जी हैं। तो आइए उनसे इन सवालों पर बात करते हैं। माधव जी, कार्यक्रम में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं आपसे पहला सवाल करूं इसके पहले योगेंद्र यादव ने ट्वीट किया, उसकी तीन चार लाइनें मैं चाहता हूं शेयर कर लूं, एक उसकी पृष्ठभूमि बन जाएगी। उन्होंने कहा, चार कारणों से महाराष्ट्र के जो चुनाव नतीजे हैं वो उन्हें असामान्य लगते हैं। पहला है कि सिर्फ पांच महीनों के अंदर माइनस वन परसेंट से प्लस फोर्टीन परसेंट तक पहुंचकर महायुति ने तीन चौथाई बहुमत हासिल कर लिया। ये आश्चर्यजनक है, ऐसा कभी हुआ नहीं है। महाराष्ट्र के छह क्षेत्रों में अलग-अलग वोटिंग ट्रेंड पहली बार गायब हो गया, यानी अलग-अलग इलाकों में अलग-अलग तरह से वोटिंग होती थी, वो इस बार कहीं नहीं दिखी। बीजेपी ने शहरी और ग्रामीण इलाकों में एक जैसा प्रदर्शन किया, जो कि चुनावी इतिहास में नया है। लोकसभा में हारने वाली पार्टी की विधानसभा में प्रचंड जीत चुनावी इतिहास में असामान्य है। तो जाहिर है कि शक के बहुत सारे कारण हैं, लेकिन आपने इसमें क्या संदेह देखे हैं? जिस तरह के नतीजे आए हैं, जिस तरह से आंकड़े दिए गए हैं चुनाव आयोग की तरफ से, मतदान के आंकड़े फिर मतगणना के आंकड़े, आपने क्या ऑब्जर्व किया है?
आ, पहले तो धन्यवाद मुझे आपके प्रोग्राम में बुलाने के लिए। और पहली बात यह है कि मैं तो कोई राजकीय विशेषज्ञ नहीं हूँ, ना मैं राजकीय नेता हूँ। राजकारण में जितना सामान्य जन रुचि रखता है उतनी रुचि मैं भी रखता हूँ और मेरी मेरी निजी कुछ धारणाएं भी हैं। लेकिन इसके बारे में मैं कुछ टिप्पणी नहीं करना चाहता क्योंकि वो मेरा मैं एक्सपर्टीज भी नहीं है। लेकिन ये जो कुछ हुआ है उसमें दो चीज़ें सामने मुझे EVM के EVM को जब मैं देखता हूँ एक माध्यम के रूप में तो मेरे सामने आती है। पहली तो चीज़ ये है कि ये EVM को सेंटर में रख के जो कुछ हमने ये सिस्टम बनाई है इलेक्शन की, वो निर्दोष नहीं है, ये तो पक्का साबित होता है। और उसका प्रमाण ये है कि अगर एक भी EVM में एक भी वोट, किसी भी एक EVM में पूरे देश में एक भी वोट अगर बढ़ जाए या कम हो जाए तो उसका मतलब है कि वो EVM निर्दोष नहीं है, वो दोषी है। EVM एक कैलकुलेटर की तरह काम करता है, ऐसा ईसीआई का दावा है। अगर आप एक कैलकुलेटर लेने कुछ दुकान में जाते हो और दो अधिक दो सौ बार करते हो, पाँच सौ बार करते हो, हर एक टाइम आप चार ही देखना चाहोगे। अगर एक आधा कैलकुलेटर आपको पांच एक बार भी दिखाए, क्या आप उसे खरीदोगे? नहीं खरीदोगे। इतनी कैलकुलेटर जितनी सामान्य चीज भी हम इस क्राइटेरिया पे नहीं खरीदेंगे कि एक बार भी अगर उसने पांच दिखाए तो ये ट्रस्ट के, ये विश्वास विश्वास लायक नहीं है। तो EVM में जब EVM बंद हो जाता है उसके बाद कैसे मत बढ़ जाते हैं, मतों की संख्या कैसे बढ़ती है या कम भी होती है। बढ़ना ही सिर्फ प्रॉब्लम नहीं है, कम होना ये भी प्रॉब्लम ही है। और अगर EVM बंद होने के बाद EVM में मत नहीं बढ़ रहे, किसी और तरीके से बढ़ाए जा रहे हैं, तो ये EVM के इर्द गिर्द जो कुछ सिस्टम बनाई गई है, ये सिस्टम में खामी है, ये सिस्टम दोषी है। हमें इन दोनों में से कुछ किसी एक को मानना पड़ेगा। ये दोनों नहीं है, ये बोल, ये ऐसा कहना तर्क के भी विरुद्ध है और शास्त्र के भी विरुद्ध है। तो EVM में क्या होता है कि एक एक दूसरी चीज ये है जो मैंने आरटीआई में Election Commission को लिखी है, लेकिन मुझे कुछ उसका जवाब नहीं आया। आ, मैंने पूछा है कि आपको कुछ ऐसा डायरेक्शन है क्या कि मतों का आंकड़ा मत दिखाए, परसेंटेज दिखाए, क्योंकि मैंने जब देखा उनकी वेबसाइट को तो उसमें कोई भी परसेंटेज कैलकुलेट करने का स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर दिखता नहीं है।
तो अगर स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर नहीं है तो इतने सारे पोलिंग ऑफिसर्स है, हर एक को बोला गया है कि हर दो दो घंटे के बाद, यानी नौ, ग्यारह, एक, तीन, पाँच, सात और वापस नौ बजे वोटों का परसेंटेज अपलोड करना है, वोटों का काउंट नहीं। परसेंटेज वो एनकोर ऐप के माध्यम से अपलोड करते हैं। तो अभी ये परसेंटेज कैसा कैलकुलेट करते हैं उसका भी प्रोसीजर चाहिए, क्योंकि इतने सारे लोग हैं, हजारों लोग कर रहे हैं ये काम। तो हर आदमी अगर अपने तरीके से काम करे तो ये शास्त्र शुद्ध काम नहीं है, ये मनमानी हो जाएगी। और उससे क्या होता है, अगर समझो 340 लोगों ने एक बूथ पे वोटिंग किया है 11 बजे तक और उसमें 1200 लोग आने वाले हैं, उस बूथ में इतने लोग मतदाता मतदाता है, अगर वो वोटिंग ऑफिसर उसको 34% करके रिपोर्ट करता है तो उसमें उसने 11 वोट अधिक रिपोर्ट किए हैं, क्योंकि 34% ऑफ 1200 इज 351। तो ये मत ये कहाँ से आए? अगर यही आप उल्टा लॉजिक करें कि 800 लोग हैं और फिर भी वो 34% करता है तो उसने 11 वोट कम किए, ऐसा हो जाएगा। तो इसकी ज़रूरत क्या है? अगर हमारा डेटा ये है, डेटा साइंस का प्राथमिक रूल ये है कि acquire the data at its source in the format that it is available, यानी जहां डेटा बनता है वो जिस तरीके से उपलब्ध है वो आप ले लो, उसके बाद आपका उसको जो कुछ संस्करण करना है वो करो, लेकिन मूल डेटा जो है वो ले लो। यहाँ अपना डेटा है वोट, डेटा कौन देता है? EVM. EVM क्या देता है? वोट की गिनती, काउंट। तो वो काउंट छोड़ के आप परसेंटेज क्यों निकाल रहे हो? आप संदिग्धता निर्माण क्यों किए जा रहे हो? क्योंकि अगर इस दूसरी चीज ये भी है उसमें, शायद मैं ज्यादा थोड़ा बोल रहा हूं, खींच रहा हूं, लेकिन दूसरी चीज ये है कि Election Commission को ये ध्यान में लेना चाहिए और दिमाग में रखना चाहिए हर टाइम कि वो जिम्मेदार है भारतीय जनता के, ना किसी राजकीय पक्ष के।
कोई बात कोई बात नहीं, आप
उनकी उन, उनका कर्तव्य यह है कि हर इलेक्शन को ट्रांसपेरेंट, पारदर्शी, ट्रस्टवर्दी यानी विश्वसनीय और फेयर ऐसा बनाए जिस पे किसी को भी शक ना हो। अगर ये वो कर्तव्य नहीं कर सकते हैं तो ये उनके कर्तव्य की आ, क्या बोलेंगे हम, it's it's a failure in the duty.
बिल्कुल।
और ये ड्यूटी करने के लिए ही भारतीय लोग उनको अपने टैक्स में से तनख्वाह देते हैं, इसी तनख्वाह पे उनका घर चलता है।
जी, तो माधव जी मैं पहले सवाल पर आता हूँ कि ज, जैसे जो फॉर्मर इलेक्शन कमिश्नर है, chief election commissioner S Y Qureshi ने भी कहा कि रियल टाइम में जब डाटा देता है मशीन तो वो बढ़ता कैसे?
तो वो जो जवाबदेही जो हाँ जी।
अगर आपने पांच बजे या सात बजे तक भी पोलिंग हुई है तो EVM तो एक ही आंकड़ा देगा ना, फिर वो नौ बजे बारह बजे अगले दिन कैसे बढ़ेगा? क्या ये एक बड़े शक की बुनियाद है?
करेक्ट, बिल्कुल है, क्योंकि अभी देखिए हम बोलते हैं कि भारत में हम डिजिटल इंडिया हो गए हैं, हम 5G की बात करते हैं, हम डिजिटल पेमेंट्स की बात करते हैं, हम वर्क फ्रॉम होम की बात करते हैं, ये सब कनेक्टिविटी पे निर्भर है। हम कनेक्टिविटी हमारे पास डेवलप्ड कंट्रीज के तरह है, ऐसी बड़े गौरव से कहते हैं। अगर ये है और वहाँ के जो पोलिंग ऑफिसर है उसके पास भी कनेक्टेड फ़ोन है, हम ये भी मानते मान के चलते हैं चलिए कि गढ़चिरौली जैसा, मैंने गढ़चिरौली यानी एक याद आया इसलिए, कोई रिमोट एरिया है वहाँ पोलिंग हो गई, नौ बजे रात के नौ बजे पोलिंग खत्म हो गई। मैं काफ़ी घूमता हूँ भारत में, इसलिए कि मुझे अच्छा लगता है देखना, अपना अपना देश देखना अच्छा लगता है। मेरा ये अभी तक का अनुभव है कि अगर किसी भी जगह कनेक्टिविटी नहीं है तो 10 या 15 किलोमीटर के अंदर आपको कनेक्टिविटी मिल जाती है वहाँ से। अगर ये सच है पूरे देश में तो गढ़चिरौली जैसे रिमोट एरिया में से भी, और वो तो चलते नहीं आते लोग, वो कुछ जीप वगैरह कुछ लेके जाते हैं, 10 किलोमीटर आने में समझिए एक घंटा लग गया, तो भी जैसे ही वो कनेक्टिविटी एस्टेब्लिश हो जाती है, वो वो जो काउंट है EVM का, वो फाइनल काउंट अपलोड क्यों नहीं कर सकते? और जैसे ही वो अपलोड हो जाए वो Election Commission दिखाता क्यों नहीं है? क्योंकि उस काउंट में बदलाव या बढ़ोतरी कैसी होगी? सिर्फ पोस्टल बैलेट से। तो Election Commission ये बोल सकता है कि ये आंकड़े जब चुनाव बंद हो गया, भले रात को 12 बजे बोले, जब चुनाव बंद हो गया तब ये आंकड़े EVM के थे, अभी इसमें पोस्टल बैलेट ऐड हो जाएंगे। ये ट्रांसपेरेंसी अगर आपको चाहिए तो हो सकती है, अगर नहीं चाहिए तो नहीं हो सकती।
लेकिन पोस्टल बैलेट से आठ फीसदी वोट तो नहीं बढ़ेंगे।
बराबर है। अब मैं जैसे मैं बोला कि एक भी अगर वोट बढ़ता है या कम होता है तो ये इलेक्शन EVM का फेलियर है, ये सिस्टम सदोष है, ये निर्दोष नहीं है, ये मानना होगा। इसका और प्रूफ मांगने की जरूरत ही नहीं है, because this is a proof in itself, यही प्रूफ है।
और यहीं से और यहीं से मैनिपुलेशन का शक होता है कि जब इस तरह से आंकड़े बढ़ते हैं तो क्यों बढ़े, किसने बढ़ाए, ये सवाल उठ जाता है।
बिल्कुल बिल्कुल। अभी देखिए आंकड़े बढ़ना ऐसे ही, ये तो इलेक्ट्रॉनिक मशीन है, वो तो आंकड़ों को जन्म नहीं देगा ना आंकड़े खा जाएगा, तो कोई ना कोई बाहर से उसके इंटरफेरेंस करके ही आंकड़े बढ़ा सकता है, या कोई नई मशीन अगर आप पुरानी मशीन के जगह लाके रख दो जिसमें अलग ही आंकड़े हैं तो आंकड़े बदल सकते हैं।
तो इसका समर्थन करना, इसकी वजह बताने के बजाय इसका समर्थन करना, ये गलत तरीका है। ये इस इसे आप ना प्रोग्रेस करेंगे, ना आप कुछ एस्टेब्लिश कर पाएंगे, क्योंकि इस इससे शक ज़्यादा बढ़ता ही जाएगा।
और इससे धांधली के चांसेस को आप मौका दे रहे हैं।
ज
अगर आप इसको सिस्टम को सुधारने के बजाय इसको ठीक बता रहे हैं बार-बार, तो इसका मतलब है कि जो इसका गलत इस्तेमाल कर रहे हैं उनको आजादी मिल रही है कि आप किए जाओ।
बिल्कुल। बिल बिल्कुल, और ऐसा है कि इसमें न्यायपालिका का रोल भी मैं अहम मानता हूं, क्योंकि क्या हो रहा है, ये जो EVM जिसने डिजाइन किया, जिसने यानी जिन जिस टीम ने डिजाइन किया, उसी टीम ने उसको मैन्युफैक्चर करने की भी ओवरसी किया, उसको मैन्युफैक्चरिंग की भी सुपरवाइजरी की, उस मैन्युफैक्चरिंग के बाद उसी ने उसको सर्टिफाई किया। कहीं भी कोई इम इम्पर्सनल नॉन पार्टीजन ऐसा कुछ उसमें ऑडिट हुआ ही नहीं है, और सुप्रीम कोर्ट ने कभी ऐसा माना ही नहीं कि ये ऑडिट होना ज़रूरी है। अभी समझिए, टाटा की कार बहुत सेफ होती है, होती है हमेशा, लेकिन हम मानते क्यों हैं उसको? इसलिए नहीं कि टाटा कंपनी बोलती है, इसलिए मानते हैं क्योंकि एनकैप जो थर्ड पार्टी है पूरी, उनका कुछ इसमें हिस्सेदारी नहीं है, वो बोलती है कि ये कार सेफ है, तो हमको विश्वास हो जाता है कि हाँ ये सेफ है। कहीं भी जाओ आप, आप किसी कंपनी में काम कर रहे हो, आप I S O nine thousand का आपको सर्टिफिकेट चाहिए या टू ट्वेंटी थाउजेंड का चाहिए, आप खुद को खुद ब खुद सर्टिफिकेट नहीं दे सकते, आपको वहाँ ऑडिट कंपनी बुलानी पड़ती है, वो ऑडिट करती है, फिर वो सर्टिफिकेट देती है।
बिल्कुल। बिल्कुल।
अगर दुनिया भर यही तरीका है तो ये हमारे यहाँ ऐसा क्यों कि इ-, इ-, जो कुछ EVM बनना है वो Election Commission की टीम बनाएगी, वो डिजाइन भी वही करेगी, बनाएगी भी वो और सर्टिफाई भी वही करेगी, और हमको बोला जाएगा कि आप
और जो मैन्युफैक्चर कर रहे हैं वो वहां भी आरएसएस के लोग ही बैठे हुए हैं, ये भी एक शक्ति।
नहीं। हाँ, लेकिन अभी मैं जैसे बोला, मैं पॉलिटिक्स में नहीं जाता, आज आरएसएस होगी, कल शायद कांग्रेस हो सकती है, मुझे उसमें नहीं दिक-, मुझे दिक्कत यह है कि जो इंटरेस्टेड पार्टी है, कोई भी हो, उस वो सर्टिफाई नहीं कर सकती। सर्टिफिकेशन के लिए आपको disinterested, non partisan, impartial party चाहिए, उसका ऑडिट होना चाहिए, उसकी हर तरह से टेस्टिंग होनी चाहिए। अभी मुझे ये भी पूछा जाता है हमेशा कि जब Election Commission ने चैलेंज दिया था EVM को टेस्ट करो, तब आप कहाँ थे, तब आप क्यों नहीं गए? लोगों को ये मालूम नहीं रहता कि वो जो चैलेंज था वो ओपन था सिर्फ पॉलिटिकल पार्टीज के लिए और या उनके रिप्रेजेंटेटिव्स के लिए। आम पब्लिक जाके टेस्ट नहीं कर पा रही थी, उनको अलाउड नहीं था। ऐसा क्यों? आम पब्लिक इसमें हिस्सेदार नहीं है क्या? Are they are they not greatly affected party? उन पे इसका असर नहीं होता क्या? Are they not stakeholders? They are, they are the biggest stakeholders. In जो भारतीय लोग हैं, लोगों की हिस्सेदारी सबसे महत्व की है इधर, ना किसी पॉलिटिकल पार्टी की।
बिल्कुल।
तो फिर और ये सब इश्यूज जो है वो सुप्रीम कोर्ट दे, देखता ही नहीं है, ना अभी तक देखे गए हैं ना कभी देखते हैं। तो मैं ये जो मेरे ख्याल से ये जो कुछ अन्याय हो रहा है, फर्जीवाड़ा हो रहा है, इसमें मैं सिर्फ Election Commission को ही जिम्मेदार नहीं ठहर समझता, मैं उसको न्यायपालिका को भी उसमें जिम्मेदार ठहराता हूं, क्योंकि उन्होंने भी उनकी जो उनका जो कर्तव्य है वो नहीं किया। जो जब उन्होंने पूछना चाहिए था कि भैया आपने कहाँ से ऑडिट लाया इसका, या जब टेक्निकल कुछ पॉइंट होता है, बहुत टेक्निकल होता है, तो एक एमिकस क्यूरी ऐसा रख सकते हैं सुप्रीम कोर्ट या कोई भी जो बोलता है सुप्रीम यानी कोर्ट उनको गाइडलाइंस देता है कि
बिल्कुल। वो एक टेक्निकल टीम भी बना सकता है, सुप्रीम कोर्ट एक टेक्निकल टीम बना सकता है कि भाई इसकी जांच करके बताओ, वो भी नहीं किया।
बिल्कुल बताओ, तो ये क्यों नहीं किया गया आज तक? तीसरा मुद्दा ये भी है कि भले ये भी मान चले कि 10 अभी तक याचिकाएं आई और वो 10 ही 10 में गलत सवाल पूछे गए, इसका मतलब ये नहीं होता कि 11वीं याचिका भी गलत पूछेगी। ये एटीट्यूड न्याय संस्था ने दिखाना ये बहुत ही ग, गलत बात है, दुर्भाग्यपूर्ण और गलत बात है।
दुर्भाग्य। जी। जी। सवाल नंबर तीन, बार बार ये सवाल उठा है कि जब EVM खोले गए तो पाया गया कि 99% तक चार्ज है। अब वो जो EVM मशीन दिन भर इस्तेमाल हुई है, क्या ऐसा भी हो सकता है कि फिर भी वो 99% तक चार्ज रहे?
अभी मैं ना मैं यूजुअली बैटरी के मामले में बोलता नहीं, इसका इसका इसकी वजह यह है कि उसमें बहुत सारी आ, पतली गलियां हैं निकल जाने के लिए। आ, जैसे बैटरी की स्टेट क्या थी, बैटरी की चार्ज डेंसिटी कितनी थी, बाहर का टेम्परेचर कितना था, मशीन कितना लोड ले रहा था, कितनी बार बटन दबाया गया, वगैरह वगैरह वगैरह। तो कि ऐसे कॉम्बिनेशंस करके कोई बैटरी का एक्सपर्ट बोल सकता है कि देखो इसमें एक ही परसेंट हो जाएगा, लेकिन ये डेफिनेटली एबनॉर्मल है, ये तो पक्का है। लेकिन सवाल ये है कि जैसे मैं सितंबर 23 से बोल रहा हूँ, लास्ट सितंबर से, कि जो EVM है उसके जो तीन पार्ट्स हैं, ballot unit, control unit and VVPAT, ये तीनों को पेयर कर दो। पेयरिंग यानी क्या? उदाहरण देता हूं मैं, आप आप घर आते हो, आपके पास ब्लूटूथ स्पीकर होता है, आप फोन लेते हो, फोन का गाना सुनना है आपको, आप ब्लूटूथ से स्पीकर को पेयर कर देते हो। अभी आपका फोन जब पेयर हुआ है तब अगर मैं आ गया तो मेरा फोन पेयर नहीं होगा क्योंकि आपका पेयर्ड है।
ये इतनी हम रोजमर्रा की ये बात है।
बिल्कुल।
मैं ऐसे नहीं कह रहा कि उन्होंने ब्लूटूथ यूज करना है, लेकिन यही जो हो रहा है पेयरिंग, वो वायर के थ्रू भी हो सकता है और होता है। हो सकता है यानी ऐसी यानी क्या बोलते हैं उसका, इस, इसमें कुछ गेस वर्क नहीं है, ये हमेशा होता है। तो आप अगर ये तीनों का अगर पेयरिंग करोगे तो फिर आपको या तो कंट्रोल यूनिट या वीवीपैट या दोनों इकट्ठा बदलने की कोई गुंजाइश ही नहीं रहेगी। अभी ऐसा है कि जैसे पुराने ज़माने में बैलेट बॉक्सेस बदल दिए जाते थे, वैसे आप दोनों कंट्रोल यूनिट और वीवीपैट दोनों उठा के बदल सक, के रख सकते हो। उसमें कुछ ऑडिटिंग का चांस ही नहीं है, क्योंकि उस पे जो नंबर है वो सिर्फ प्रिंटेड नंबर है। और ये भी कुछ ध्यान में आया है, मैंने देखे हैं ऐसे एप्लीकेशंस कि 17C पे जो नंबर लिखा हुआ था वो और जो कंट्रोल यूनिट काउंटिंग को आया उसका वो नंबर एक नहीं था, गल वो अलग अलग नंबर थे। अभी इसको आप ये नहीं बोल सकते कि ये मैनुअल एरर हो गई, क्योंकि ऐसी मैनुअल एरर तो नहीं हो सकती, नहीं होनी चाहिए।
बिल्कुल। तो मेरा चौथा सवाल यहीं से निकल रहा है कि जो आपने तीन यूनिट बताई, कंट्रोल यूनिट, वीवीपैट और तीसरी
बैलेट यूनिट।
बैलेट यूनिट, इन तीन यूनिट के बीच में क्या खेल हो सकता है? क्या वीवीपैट में जो शो कर रहा है वो हो सकता है कि फाइनल आउटकम में ना जाए, आपको शो कुछ और करे, आपको जो रिसिप्ट मिले उसमें कुछ और हो, वोट किसी और को जा रहा हो?
बिल्कुल हो सकता है, क्योंकि ऐसा है कि अगर हम भारतीय EVM की बात करें तो दो हिस्सों में देखना पड़ता है उसको, 1977 से 2013 तक और 2013 से आज तक। ऐसा इसलिए कि 2013 तक EVM में वीवीपैट नहीं था, सिर्फ बैलेट यूनिट और कंट्रोल यूनिट था, जो एक में से जोड़े से बैलेट यूनिट वो कीबोर्ड की तरह काम करता था, यहाँ बटन दबाओ वहाँ सेव करता था, उसको ना मालूम होता था कि यहाँ कौन से कैंडिडेट है ना क्या है। वो एक 16 बटन थे, एक से 16 नंबर था, जो नंबर दबाया वो नंबर कंट्रोल यूनिट सेव करता था। वीवीपैट आने से क्या हो गया, उसमें सिंबल लोडिंग यूनिट के द्वारा डेटा भरा गया। अभी इसमें एक है कि लोग समझते हैं कि प्रोग्राम की अदला बदली हो सकती है, वो नहीं हो सकती, क्योंकि वो जो चिप यूज की है वो वन टाइम प्रोग्रामेबल है, एक ही बार प्रोग्राम कर सकते हो। आपको प्रोग्राम बदलना है तो चिप उखाड़ के फेंकनी पड़ेगी और वो इतना आसान नहीं है। तो प्रोग्राम तो बदल बदल नहीं सकते आप, लेकिन डेटा बदल सकते हैं या एक्स्ट्रा डेटा दे सकते हो। अगर एक्स्ट्रा डेटा आ गया तो प्रोग्राम का बर्ताव बदल सकता है।
मैं एक उदाहरण देता हूँ आपको। हम लोगों के पास आजकल जो का, गाड़ियाँ होती हैं, कारें, उसमें लाइट की जैसे बाहर का प्रकाश लाइट कम हो जाए, दिया जल जाए, कार का लाइट चल जाता है। अभी ये जो ये प्रोग्राम बनाया हुआ है, प्रोग्राम का नॉर्मल बिहेवियर है कार का लाइट चालू नहीं करना। वो बदलता कब है? जब बाहर से डेटा आता है कि अभी बाहर का लाइट कम हो गया तो प्रोग्राम का बर्ताव बदल जाता है।
तो सेंसर से यूज संचालित होता है। जी।
सेंसर डेटा दे रहा है, ये डेटा से प्रोग्राम का बर्ताव बदल सकता है। अगर ये हम मानते हैं, जो जो है वाई टू के में ये के टाइम भी यही हुआ था। जब एक जनवरी 2000 हो गया तो बैंक इंटरेस्ट कैलकुलेशन सब प्रोग्राम्स में गड़बड़ी हो गई, क्योंकि उनको डेट का डेटा समझ में नहीं आ रहा था, उनका प्रोग्राम कुछ अलग करने लगा। सो डेटा से प्रोग्राम का बर्ताव बदलता है। अगर ये मानते हैं हम, तो फिर अगर डेटा में हमने कुछ एक्स्ट्रा डेटा दे दिया, समझो अभी ईसीआई बोलती है Election Commission कि सिंबल लोडिंग यूनिट के माध्यम से सिर्फ इमेज फाइल जो होती है जिसमें कैंडिडेट का अनु सीरियल नंबर, नाम और उसका चिन्ह, यही डेटा अंदर जाता है। अपने पास 10 कैंडिडेट है तो 10 इमेज फाइल होगी, लेकिन 10 क्या एसएलयू में सिर्फ 10 ही इमेज फाइल है क्या? ये हमें मालूम नहीं, क्योंकि हमको एसएलयू कभी दिखाया ही नहीं है। हमको बोला गया है कि हम सब आपको दिखाते हैं, जो है वो सब दिखाया जाता है और आप उस पर विश्वास करो। ऐसा नहीं हुआ कि हाँ हाँ ये देखो, ये ले लो एसएलयू और देखो इसमें और कुछ है क्या। अगर ये एसएलयू में एक और फाइल है जिसमें चुनाव की तारीख और टाइम है, समझिए अभी 20 तारीख है और 12 बजे है और उसके बाद एक आंकड़ा है 5, तो अभी प्रोग्राम अगर ये सब पढ़ता है और प्रोग्राम ऐसा लिखा पहले से ही लिखा गया है कि अगर आपको डेट और टाइम दिखे तो उस डेट को उस टाइम के बाद आप गलत तरीके से बर्ताव करना, उस डेट के पहले और उस डेट के बाद आप नॉर्मल बर्ताव करना। और जब गलत करोगे तो क्या करोगे, जो नीचे वाला नंबर है उसको हर चौथा वोट दे देना। ये हो सकता है, होता है कि नहीं पता नहीं, क्योंकि उन्होंने प्रोग्राम दिखाया नहीं है, ना एसएलयू दिखाया है कभी। तो ये जो
तो ये थोड़ा सा इसको मैं और समझना चाहूंगा अपने दर्शकों के लिए कि उसमें जो इमेज डाली गई है वो उसके हिसाब से वोट नहीं भी पड़ सकता है। आप ये कह रहे हैं कि मैंने तो देखा कि मैं एप्पल को वोट दे रहा हूं, लेकिन वोट मेरा बनाना को चला जाएगा, ये भी हो सकता है।
बिल्कुल बिल्कुल, हो सकता है। और यह है ना कि जब ऐसे संदेह आते हैं तो संदेहों से का निराकरण होना चाहिए, उसका निराकरण होने और वो करने की भी तरीके हैं। जैसे मैंने बोला कि एसएलयू के बारे में शक है ना, तो एसएलयू सील करते हो करो, लेकिन जो एसएलयू है वो अगर कोई कंप्यूटर एक्सपर्ट है या कोई और कोई है, आपकी कमिटी है, उनको दे दो और उनको बोलो इसमें जो जो कुछ है वो देखो और बताओ क्या है। अगर वो बोलेंगे कि हाँ ये है या ये डेटा नहीं है, तो फिर थर्ड पार्टी है, बोल दिया, लोगों का समाधान हो जाएगा। मैं उदाहरण देता हूं आपको। अगर हम दोनों बैठे हैं, मैंने आपको एक पैकेट दे दिया, मैंने पैकेट में पंद्रह कागज दिए और हम दोनों का ऐसा एग्रीमेंट हो गया है कि मैं जो कागज दूंगा उसमें पहले पांच कागज आप किसी को बताएंगे ना, ना दिखाएंगे, छह के बाद के दस कागज आप दिखाएंगे। अभी अगर ऐसा है तो, और सामने लोग बैठे हैं, मैंने पैकेट दे दिया आपको, लोगों ने पूछा इसमें क्या है हमको बताओ, आपने जैसे हमारा डिसाइड हो गया था वैसे आपने पहले पांच कागज अलग रख दिए, बाकी के दस दिखा दिए और बोले हाँ ये सब है मुझे मिला हुआ। लोग ये पूछेंगे कि क्या यही है सब मिला हुआ या और कुछ मिला? और अगर आप बोलते हैं नहीं यही मिला है, तो लोग बोलेंगे ठीक है, तो फिर वो जो पैकेट है वो ऐसा उल्टा करके दिखाओ, कुछ गिरता है क्या जी, बोलेंगे ना, पूछेंगे ना। तो आप जब आपको अगर विश्वास बनाना है तो आप क्या करोगे? आप बोलोगे ये देखो ये पैकेट ले लो, देख लो क्या है। अगर आपको मालूम है कि इसमें कुछ गड़बड़ है तो आप बोलोगे नहीं वो पैकेट नहीं दे सकता मैं, वो मेरा उसमें कुछ पर्सनल है, ये है वो है, कुछ बहाने बनाओगे। अभी जो ये Election Commission का चल रहा है ये सब बहानेबाजी है। जब अपने आपके पास कुछ छुपाने के लिए होता है तो आप छुपाने की कोशिश करते हो। अगर आपके पास छुपाने के लिए कुछ है ही नहीं तो आप बोलोगे यार देख लो यार उसमें क्या है,
बिल्कुल।
मेरा तो व्यवहार सब साफ है, दिखा देख लो।
बिल्कुल।
जैसे मैंने अगर इनकम टैक्स का रिटर्न भर दिया और इनकम टैक्स ने बोला कि हाँ हमें ये संदेह है, तो अगर मैं उनको बोलूँ कि हाँ मैं भी आपके जैसा भारतीय हूँ, मेरे ऊपर विश्वास करो, वो करेंगे क्या? करते हैं क्या कभी? नहीं, वो बोलते हैं प्रूफ दे दो। अगर वो करते हैं प्रूफ दे दो, तो जनता ने अगर पूछा कि भैया प्रूफ दे दो, तो उसमें गलत क्या है?
बिल्कुल।
लेकिन इसमें इसीलिए मैं न्यायालय की भी भूमिका मानता हूं कि वो भी इसमें भारतीय जनता की हितों का रक्षण नहीं कर रहे हैं।
वो भी चुनाव आयोग पर अंधविश्वास कर रहा है कि जो चुनाव आयोग कह रहा है बिल्कुल सही है, उसमें कोई शक की गुंजाइश नहीं है, ये मानकर चल रहा है, जबकि शक करना चाहिए, शक पैदा हो रहे हैं।
बिल्कुल बिल्कुल।
एक बात और बताइए कि अभी हम सोशल मीडिया पर एक वीडियो वायरल हो रहा था जिसमें कहीं कोई बैठा हुआ व्यक्ति बोल रहा था कि इतने पैसे लगेंगे, ये इतने कंस्टिट्यूंसी में इतना खेल हो सकता है, इतने लोग चाहिए जो फ्रिक्वेंसी को उस हिसाब से ट्यून करके और वोट गिरवा देंगे। क्या ये पॉसिबल है?
आ, इसके दो पार्ट होंगे आ, उत्तर के। एक तो यह है कि अगर वीवीपैट में ऐसी फ्रीक्वेंसी रिसीव करने वाली कोई चिप हो, तब आप उसको फ्रीक्वेंसी के माध्यम से पहुंच भी सकते हो। अगर वो चिप ही नहीं है तो आप पहुंच भी नहीं पाओगे, बाकी का तो बात, बाकी की बात तो दूर ही रहेगी। अगर वो चिप है, और जैसा वो बोल रहा था वीडियो में कि S S seven S S seven एक फ्रीक्वेंसी होती है, एक चैनल होता है through which you can hijack things, तो अगर उस उस माध्यम से वो जैसे बोल रहा था कि वो टू जी नेटवर्क पे जाएगा और उस फ्रीक्वेंसी में कुछ करेगा, मुझे तो तकनीकी तौर पे ये अभी भी साफ नहीं हो रहा कि वो अगर उसको मिल भी जाए वो फ्रीक्वेंसी, मान भी चले कि ऐसा कुछ है रिसीव करने वाला वीवीपैट में, और वो फ्रीक्वेंसी मिल भी जाए, तो वो वोटों की अदला बदल कैसे करेगा, ये मुझे समझ में टेक्निकली समझ में नहीं आ रहा। बिकॉज क्या होता है ना, वोट ये बाइट है, वो बाइट जब आएगा तो वो जब सेव करेगा तो आप कैसे उसको अलग करोगे, क्योंकि वो सेव हो, होता है अपने आपके मेमोरी में, तो उसको आपको जो इन बिटवीन पीरियड है ना उसमें पकड़ना होगा और उसमें ओवरराइट करना होगा, जो मुझे तो बहुत ही कठिन लगता है।
क्या प्रोग्राम को हैक किया कर सकते हैं?
इसकी थोड़ी और जांच
प्रोग्राम को हैक कर सकते हैं, कन्वर्ट कर सकते हैं?
नहीं,
मान लीजिए इतने वोट पड़े हैं, उनको चेंज कर दे हैक करके, क्या ये पॉसिबिलिटी है?
प्रोग्राम को नहीं बदल सकते आप। जैसे मैंने बोला कि वोट पड़ते हैं उनको बदल सकते हो आप, उनके भी दो तीन तरीके हो सकते हैं। जैसे एक मैंने एस एल यू का बताया, दूसरा ये है कि अ, अभी टेक्निकली ही बात करनी है तो ऐसे भी थर्मल प्रिंटर आते हैं जो डबल साइड प्रिंट करते हैं, एक साइड में एक, दूसरे साइड में दूसरा। ऐसे भी प्रिंटर आते हैं कि अगर बीच में प्रिंटर रखो ऐसा, तो यहाँ से भी एक स्लिप निकल आवे बाहर और यहाँ से भी एक स्लिप निकल आए बाहर, और दोनों में अलग-अलग छपा हुआ हो, और वीवीपैट में दो कंपार्टमेंट्स हो, एक में सही यानी जो चाहिए वाला और एक में सही जो वो वोटर दिखेगा। ये ये क्या है ना, ये सब गेस वर्क है। ये होता है कि नहीं पता नहीं, क्योंकि मैंने तो देखा नहीं खोल के, मुझे को, को, किसी ने दिखाया नहीं कि वीवीपैट खोल के अंदर क्या है देखो। हम तो वीवीपैट को दूर से ही देखते हैं, जैसे वोटिंग करते हैं तब देखते हैं। अभी उसके अंदर दो कंपार्टमेंट्स हैं कि नहीं पता नहीं, क्योंकि उसकी जो कांच है वो काली है, डार्क है, आप देख नहीं सकते। जब लाइट बर्न होता है तो आप सिर्फ स्लिप देख सकते हो, अंदर क्या है देख नहीं सकते। तो शक की गुंजाइश तो हर जगह हो, हो सकती है।
जी।
उसका एक हल है, वो एक हल ऐसा है, वो भी डेटा साइंस के माध्यम से ही आता है, क्योंकि हम डेटा में ही घूम रहे हैं ना। हमारा डेटा है जो वोट, तो हम जब वोट डालेंगे बैलेट पे, बैलेट यूनिट में, वो वोट जाता है कंट्रोल यूनिट में, कंट्रोल यूनिट से जाता है वीवीपैट में, और वीवीपैट से वापस आता है कंट्रोल कंट्रोल यूनिट में। तो अभी हर जगह अगर आपने चेकसम किया, चेकसम ये मैथमेटिकल फॉर्मूला होता है, जैसे आपको जो नंबर जिस क्रमांक से आएगा, यानी एक दो तीन चार ऐसे है तो पहला नंबर एक, दूसरा नंबर दो, तीसरा तीन, चौथा चार, इसके बजाय अगर एक तीन दो चार आया तो हर नंबर और उसका पोजीशन, इसके वजह से वो चेकसम जो है वो यूनिकली बदल जाता है। तो आप डेटा बदल नहीं सकते। ये दु, दुनिया में ग्लोबली एक्सेप्टेड नॉर्म है डेटा की इंटीग्रिटी देखने का।
जी, लेकिन मुझे ये बताइए मुझे ये बताइए फिर कि महाराष्ट्र के कई गाँवों गाँव में प्रदर्शन हुए कि हमने तो वोट डाला था, मान लीजिए कांग्रेस को वोट डाला तो कांग्रेस को जीरो वोट मिला है, या मैं कैंडिडेट हूं, मेरे परिवार में पांच मेंबर हैं, उन्होंने तो मुझे वोट दिया होगा, वो भी वोट नहीं दिख रहा है, मतलब बाकी तो छोड़ दीजिए, वो भी नहीं दिख रहा है।
सब जब बिल्कुल। बिल्कुल।
तो इसका मतलब है कि मशीन में कहीं किसी स्तर पर मैनिपुलेशन हुआ है, हो रहा है, गुंजाइश है उसकी।
बिल्कुल। अभी अभी ऐसा है कि वो मशीन में हो रहा है या मशीन के बाहर हो रहा है हमें पता नहीं। ये पता करने के लिए मुझे भी कुछ लोग ऐसे बोले, तो मैंने उनको पूछा कि जो लोग ये कंप्लेंट कर रहे हैं उनको स्लिप दिखाई दी थी क्या? उनको अगर स्लिप उनकी बराबर दिखाई दी है तो फिर मशीन में मैनिपुलेशन हुआ है मशीन के अंदर, ऐसा मानना पड़ेगा। अगर उनको स्लिप दिखाई दी नहीं थी तो फिर शायद मशीन के बाहर मैनिपुलेट हुआ है। ऐसा है, दोनों पॉसिबिलिटीज है कि मुझे स्लिप मेरी दिखी बराबर, लेकिन सेव, जैसे हमने बोला कि सेव दूसरे के नाम पे हो गई कंट्रोल यूनिट में, ये एक पॉसिबिलिटी है। दूसरा ये है कि पेयरिंग नहीं है तो ये जो सेट है कंट्रोल यूनिट और वीवीपैट का, वो पूरा उठा के, जैसे पुराने जमाने में पुराने जमाने में बैलेट बॉक्स पूरी एक उठा के दूसरी लाके रखते थे, वैसा ये सेट है वो उठाओ और दूसरा सेट लाके रखो जिसमें पहले ही भरा हुआ है किसी ने मत, है ना।
बदल दिया।
ये हो सकता है क्योंकि पेयरिंग है नहीं, ये होता नहीं है। ये कहने के लिए Election Commission के पास क्या प्रूफ है? कुछ प्रूफ नहीं है। इलेक्ट्रॉनिक प्रूफ क्या है? जब आप बोलते हो कि हम इलेक्ट्रॉनिक पूरा सब कर रहे हैं इलेक्शन भी, तो आपके पास प्रूफ भी इलेक्ट्रॉनिक ही होना चाहिए। अगर आप क्रेडिट कार्ड से पैसा देते हो तो आपको प्रूफ जो है उसका इलेक्ट्रॉनिक माध्यम से आपके कार्ड स्टेटमेंट में आ जाता है ना, वो इलेक्ट्रॉनिक माध्यम से आता है, ना कि कोई पेपर पे लिख के देता है आपको।
बिल्कुल।
आपने जो आधी खिचड़ी पकाई है जिसमें प्रूफ आप बोल रहे हैं कि मैनुअल सिस्टम से मिलेगा, लेकिन काउंटिंग और वोट सब इलेक्ट्रॉनिक होगा, ये गलत है। आपको प्रूफ भी इलेक्ट्रॉनिक ही देना होगा।
बिल्कुल।
देखो हमने पे, पेयरिंग की थी
मेरे, मेरे मोबाइल पे आ जाए कि ये आपका वोट यहाँ पड़ा है, ये इस तरह का सूचना जैसे बैंक से मैसेज आते हैं वैसे ही वोटिंग का मैसेज भी आ जाए।
या एक तो ये हो जाए, लेकिन वैसा करना थोड़ा मुश्किल मुश्किल यानी इस तरह से कि वोट इज कॉन्फिडेंशियल, तो वो नहीं कर पाएंगे आप। लेकिन जैसे मैंने बोला पेयरिंग की, और वो जो पेयरिंग है वो कंट्रोल यूनिट, बैलेट यूनिट और वीवीपैट तीनों की करके उसमें एक जो पोलिंग बूथ है उस पर भी एक यूनिट रखो जो सिर्फ पेयरिंग का यूनिट हो, कि वो जो बूथ है उसमें जितने रूम्स हैं सबका पेयरिंग उस उस पे हो जाए। अभी आप ये तो नहीं बदल सकते। फिर दिखाओ लोगों को, अगर लोग बोलते हैं तो दिखाओ कि देखो भैया यही पेयर होता है, बाकी कुछ होता नहीं है।
बिल्कुल।
ये इलेक्ट्रॉनिक प्रूफ हो गया। तो ऐसे इलेक्ट्रॉनिक प्रूफ आपको देनी होगी, ना कि मैनुअल। हम उस पर साइन लेते हैं, फिर वो साइन हम चिपकाते हैं, फिर वो, ये गड़बड़ी का मामला है सब। जब सिस्टम अपनी इलेक्ट्रॉनिक है तो प्रूफ भी इलेक्ट्रॉनिक होना चाहिए।
बिल्कुल। तो अब मुझे ये बताइए माधव जी कि, कि सोल्यूशन क्या है? क्या जो मांग की जा रही कि EVM हटाइए, अब आप सीधे बैलेट पेपर पर आइए, जो बहुत सारे मुल्क कर रहे हैं, ज्यादातर मुल्क कर रहे हैं, जो डेवलप्ड कंट्रीज हैं वो कर रही हैं, तो हम, हम क्यों EVM के झमेले में पड़े कि इसमें ये नहीं हो रहा, वो, वो कीजिए, ये एडिशन कीजिए, वो डिलीशन कीजिए, ये सब से निकल, निकल सकते हैं कि नहीं?
दो मे, मेरा थोड़ा मानना अलग है। मेरा ये, एक तो अमेरिका में आपको चॉइस मिलता है, ऐसे नहीं है कि आप इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग नहीं कर सकते, आपको चॉइस मिलता है। हर एक वोटर को चॉइस है, इलेक्ट्रॉनिक वोट करे या पेपर पे वोट करे। और लेकिन उनका काउंटिंग जो है वो ऑप्टिकल रिकग्निशन से ही होता है काउंटिंग, वो मैन्युअली नहीं होता। लेकिन वो बात अलग है। मेरा ये मानना है कि अगर हमने हम आगे आ चुके हैं, EVM हमने किया है तो <clears throat> जब बैलेट यूनिट थी हमारे पास, बैलेट पेपर था, तब धांधली होती थी, सरेआम होती थी। हम जब बच्चे थे, जवान थे, तब हमने ये सब देखा है, सुना है। आज की तारीख
पोलिंग बूथ नीचे जाते थे। जी बिल्कुल।
आज की तारीख में ये नहीं होगा ऐसा मानना मैं तो नहीं मान सकता। मुझे लगता है आज अगर लाया तो आज भी होगा, क्यों नहीं होगा? लोग बोलते हैं आजकल कैमरे हैं, ये है, लेकिन ऐसे कितनी सारी जगह लोकसभा के टाइम भी मुझे लोगों ने बताया था कि जहाँ EVM रखी गई थी उस रूम के अंदर कैमरा ही नहीं था, सिर्फ दरवाजे पे एक कैमरा था और वो रूम को दो दरवाजे थे, पीछे वाले दरवाजे पे कैमरा नहीं था। ऐसे मैंने सुना है, मैंने देखा नहीं है खुद, लेकिन बहुत विश्वसनीय लोगों ने मुझे बताया है। हो भी सकता है, हर जगह कैमरा तो नहीं होता, तो ये तो हो ही सकता है कि आप बैलेट पेपर लाओ फिर भी धांधली हो जाए। हम आगे आए हैं, जब हमारी हमने एक कार खरीदी और अगर वो कार चलती नहीं है तो हम उसको ठीक करते हैं, अगर वो ठीक करने से भी परे है तो हम नई कार खरीदते हैं, लेकिन हम बैलगाड़ी नहीं लेके आते। तो मैं ये मानता हूं कि बैलेट पेपर पे जाना थोड़ा बैलगाड़ी लाने से का के जैसा होगा। EVM में धांधली होती है और हो सकती है, ये बिल्कुल सही है, लेकिन वो धांधली केवल EVM मशीन में हो रही है या इस पूरे प्रणाली में, क्योंकि इन्होंने बहुत सारी जगह छोड़ी है ऐसे कि जहां धांधली कर सके, इसकी वजह से हो रही है, और वो अपना उत्तरदायित्व नहीं निभा रहे इसलिए हो रही है। ये देखना, और EVM की प्रणाली ही ऐसी बनाई जाए कि जिसमें ह्यूमन इंटरवेंशन ही नहीं है। अगर आप आज किसी भी मॉडर्न एयरक्राफ्ट में बैठते हो, भले आपका पायलट एकदम नया नया हो, फिर भी वो पायलट आपका एयरक्राफ्ट क्रैश नहीं करता, क्योंकि वो सिस्टम इतनी अच्छी बनी हुई है कि वो उसको सिस्टम इटसेल्फ सपोर्ट्स इट. तो ऐसा हमें EVM के बारे में बनाना पड़ेगा। उसके लिए बहुत सारे तरीके हैं और ये बिल्कुल पॉसिबल है, लेकिन उसकी इच्छा चाहिए।
शायद ये इच्छा ना चुनाव आयोग दिखा रहा है, ना सरकार दिखा रही है और ना ही सुप्रीम कोर्ट दिखा रहा है। इसलिए ये रास्ता ढूंढा गया कि अब इसे हटाकर बैलेट पेपर ही लाया जाए, क्योंकि उस उस उस, उस ऑप्शन पे कोई काम करने को तैयार नहीं। क्या ये ये स्थिति आ गई इसलिए ये आ, मांग की जा रही?
बिल्कुल बिल्कुल, ये ऐसे हो ही सकता है कि यही दुर्भाग्य है कि न्यायपालिका ने अभी ऐसे हमको उनके बर्ताव से दिखा दिया है कि हम ना कुछ EVM के बारे में सुनने के लिए तैयार है, ना देखने के लिए तैयार है, ना सोचने के लिए तैयार है। हमारे दरवाजे पूरे बंद है। अगर ये होता है तो लोग जाए तो जाए कहाँ?
Judiciary is the last resort. जब कहीं कुछ होता नहीं है तो लोग न्यायपालिका पे जाते हैं।
बिल्कुल।
अगर न्यायपालिका ही बोले कि हमको सुनना ही नहीं है आपका, तो फिर लोगों को यही मानना पड़ेगा कि ठीक है भाई नहीं है तो फिर हमको बैलेट पेपर ही ला दो, क्योंकि EVM आप तो दुरुस्त नहीं करोगे ना उसकी जांच करोगे, तो फिर बैलेट पेपर ला दो। और वो that will be a very sad day.
यहाँ पर दो दो छोटे-छोटे से सवाल हैं, छोटे-छोटे से जवाब चाहता हूँ। एक, फॉर्म 17 यहाँ कहाँ तक प्रोटेक्ट कर पा रहा है? 17सी कह रहा है कि 17सी देते हैं, आप मिला दीजिए सुबह जब मतगणना होती है, बात खत्म, इससे बड़ा प्रूफ क्या हो सकता है? एक और दूसरा ये कि जो सीसीटीवी कैमरे हैं उनकी रिकॉर्डिंग मांगी जाए तो मिलती नहीं। अगर ये दो चीजें दुरुस्त हो जाए तो क्या बेहतर हो सकता है सिस्टम?
अ, मेरे ख्याल से फॉर्म 17 सी तो प्रोटेक्ट नहीं कर रहा, ऑब्वियस है, क्योंकि बाद में अगर मत बढ़ रहे हैं तो 17 सी का कुछ मतलब ही नहीं बनता। भले आप मान चलो कि 17 सी में जो मत लिखा, आंकड़ा लिखा है वही आपको उस EVM पे दिखा दे, लेकिन अगर 24 घंटे के बाद आप पूरा बढ़ाने वाले हो तो उसका मतलब क्या बना? 17 सी की टोटल और आपने फाइनल किए हुए मतों की टोटल अगर सेम नहीं है तो 17 सी का कुछ काम ही नहीं है ना।
बिल्कुल।
तो मेरे ख्याल से 17 सी तो कुछ प्रोटेक्ट नहीं कर रहा। और ये दूसरा दूसरी जो बात आपने कही कि वीडियो फुटेज, अभी ऐसा है ना कि वीडियो फुटेज देने से कुछ हद तक ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा, क्योंकि अगर इतने आदमी ही नहीं है, हजार के बूथ पे अगर आपको सेवन परसेंट इंक्रीज करना है तो सत्तर आदमी चाहिए क्यू में, तो सत्तर आदमी ही नहीं है तो क्या करोगे? लेकिन दूसरा उसमें ये प्रॉब्लम है कि अगर किसी को मैनेज ही करना है तो भले वो सत्तर आदमी अंदर रख दे ना, वो वोटर हो ऐसे कुछ नहीं है, सत्तर आदमी आपको वीडियो फुटेज में दिख जाएंगे, है ना।
बिल्कुल।
उसके बाद ये भी है कि आप वोटर लिस्ट जो है वो इस टाइम बहुत गड़बड़ी थी वोटर लिस्ट में।
बिल्कुल, सैतालीस लाख वोट बढ़ गए पांच महीनों में।
मेरे मेरे एक दोस्त के ग्रैंडफादर आ गए suddenly in the voter list. अभी पता नहीं चल रहा मुझे ये कैसे हो रहा है। अपने पास आधार कार्ड है, आधार का पूरा डेटा है, अपने पास डेथ सर्टिफिकेट की पूरी जानकारी है, तो जो आदमी गुजरे पंद्रह साल हो गए वो अचानक कैसे आ जाता है?
और इसकी जिम्मेदारी इसकी जिम्मेवारी किसकी है?
उसका बोझ भी पड़ गया होगा।
और अगर वो जिम्मेवारी नहीं निभा रहा तो उसके लिए पेनल्टी क्या है? नागरिक को हर हर चीज के लिए पेनल्टी होती है। आप टैक्स ना दो आपको पेनल्टी है, आप इनकम टैक्स ना दो आपको पेनल्टी है, आप बिल ना दो, सबके लिए पेनल्टी है आपको। तो जो ये सब इतना बड़ा कर रहा है उसके लिए क्या पेनल्टी है? कुछ तो होनी चाहिए।
बिल्कुल।
विथ अथॉरिटी कम्स रिस्पॉन्सिबिलिटी. तो रिस्पॉन्सिबिलिटी की डेफिनेशन किधर है? मैंने ये आरटीआई में सवाल पूछा है ईसीआई से, अब तक मुझे रिस्पॉन्स नहीं आया।
बिल्कुल। बहुत झोल है इस पूरी व्यवस्था में, पूरी झोल है और बहुत दिक्कतें हैं, बहुत सारे संदेह बिल्कुल निराधार नहीं है और उनके जवाब मिलने चाहिए। ये लोकतंत्र की एक बुनियादी जरूरत है कि निष्पक्ष और स्वतंत्र चुनाव हो, और अगर वो नहीं हो रहे हैं तो हमारा लोकतंत्र बीमार है। बहुत बहुत शुक्रिया माधव जी, हमसे बातचीत करने के लिए आपने समय निकाला। धन्यवाद, नमस्कार।